आज बनाएंगे पापड की न्यू रेसिपी आपने पहले कभी नहीं बनाई होगी और खाएंगे जब स्वाद इतना आएगा कि बार बार बनाना चाहोगे नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारी चैनल पर स्वागत हैं दोस्तों आज की वीडियो में हम पापड की न्यू रेसिपी बनाने जा रहे हैं वैसे तो हमने पापड की पहले भी बहुत सारी रेसिपी बना रखी हैं लेकिन आज ये युनीक सी रेसिपी है पहले कभी नहीं बनाई होगे आपने एक बार जरू ट्राइ करके देखें बहु जूंग दाल का पापड ले रखा है और इसको आपने तोड़ कर इस तरह से मिक्सिजार में डाल लेना है और यदि आपके पापड सीले-सीले हैं तो आप थोड़ा सा धूब में इसको रख दे धूब लगाकर धोसने और गड़े से हो जाएंगे यहाँ पर मैंने लिया है एक pan, gas पर रख दे, गरम होने के लिए इसमें डाल लेना है आपने एक चमच के गरीब oil, oil आप कोई भी ले सकते हैं, या फिर देसी घी भी ले सकते हैं, तेल के गरम होने पर आपने इसमें डालनी हैं, तीन से चार कलिया लहसुन की, लहसुन को आप गोल भी काट सकते हैं, या इस तरह से काट सकते हैं, या फिर लहसुन का पेस्ट भी यूज कर सकते हैं, इस तरह से काटी हुई लहसुन बहुत ही बढ़िया टेस्ट देती हैं, तो आप अपनी चंसार काट ले लहसुन को जिस भी शेप में काटना चाहते हैं, अब एक प्य तो इसको थोड़ा सा रोष्ट कर लेते हैं यानि भूनना है आपने सीम गैस पर गैस आप सीम ही करके रखें तो जब तक हमारा ये प्याज भूनता है फटा-फट से एक काम कर लेते हैं लेना है आपने वही मिक्सी का जार और इसमें डाल लेना है आपने मुठी भर हरा धनिया धनिय के आप डंठल भी ले सकते हैं साफ करके ही आपने लेना है धनिया और इसमें डालेंगे दो से तीन हरी मिर्च और एक डाल लेते हैं इसमें लैसुन की कली और एक इंच अद्रक काटकर डाल लेते हैं और इसमें जाएगा थोड़ा सा ठंडा पानी ताकि इसका कलर बिल्कुल भी चेंज ना हो और इसको पीस ले देखिए फाइन सा पेस्ट हमारा बन कर रेडी है यह देखिए और दोस्तो थोड़ा सा पानी जान में डाल कर इसको दो कर भी कटोरी में ही डाल ले ताकि आपका ब दाल मिर्च भी ले सकते हैं और आधा चम्मच इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर तो यह डाल कर आपने मिला देना है मिक्स कर देना है और जब यह भून जाए आपका प्याज अच्छे से तब आपने इसमें वही धनियवला पेश जो हमने बना कर रखा है वह डाल लेना है औ इसलिए फटा फट से इसको चलाना है और रुखना नहीं है बिल्कुल भी जब यह पकने लग जाए तब आप इसको छोड़ सकते हैं अब यह पकने लग गई है थोड़ा सा हम इसमें पानी भी डाल देते हैं बस वही एकडोरी धोकर डाल लेते हैं पानी ताकि आपका पू पाव भाजी मसाला या आप गरم मसाले का यूज भी कर सकते हैं मैंने यहां पर पाव भाजी मसाला लिया है बहुत ही बड़िया टेष्ट देगा यह मसाला तो इस तरीके से आपने यह ढाल लेनी है और इसको पकने देते हैं बाकी और फालतु कुछ नहीं डालेंगे इसमे और इसको ढख कर दोस्तों, पकाना है, बिलकुल सिम गैस कर दें और इसको पकाते रहें, तब तक हम दूसरा काम कर लेते हैं, अब लिये हैं मैंने यहां पर दो उबले हुए आलू, इस तरीके से इसको हम कद्दूकस कर लेते हैं, कद्दूकस हो चुका है, अब इस आलू को ह गरम बेसन अगर जूरत पड़ी तो मैं और भी लूंगी बेसन और इसको मिक्स कर देते मैं अच्छे से यदि आपका डो थोड़ा सा पतला लगे यानि दोस्तो ये अच्छे से बाइंड नहीं हो रहा है तब आपने एक चमच इसमें और बेसन ले लेना है मैं यहाँ एक चमच और बेसन ले रही हूँ बस जादा नहीं लेंगे इसमें मेरा ये डो परफेक्ट बन जाएगा तो इस तरीके से ये डो बन गया है परफेक्ट ये देखे दोस्तो इस तरह से ये बन गया है अब आपने हाथ साप करके हाथ पर थोड़ा सा ओयल लगा कर इसके रोल बनाने हैं रोल आप छोटे बड़े कर सकते हैं आपने इसके छोटे छोटे रोल बना लेने हैं यानि कि जै प्रवाइब दूसरे चीपक सकते हैं या फिर कड़ाई में लग सकते हैं तो ये देखिए दोस्तो ये सारे हो चुके हैं इस तरीके से जब ये अच्छे से सीख जाए यानि थोड़ा सा ब्राउन कलर हो जाए तब आपने इनको निकाल लेना है ये बहुत ही सिंपल सी और टेस्टी रेसीबी बनी है दोस्तो आप एक बार ट्राइ करके जरूर देखना तो देखिए दोस्तो सारे निकाल लेने हैं मैंने बॉल थोड़े से फूल चुके हैं और इनको निकाल लेते हैं एक प्लेट में अब देख लेते हैं अपने तड़के क तो तड़का हमारा इस तरह से हो गया है देखिए जो दही डाली थी उसने कैसे घी छोड़ दिया है बिलकुल अच्छे से हो गई है अब इसमें थोड़ा सा पानी और डाल लेते हैं यदि आपको ये ग्रेवी गाड़ी सी लगे अपने टेस्ट के अंसार आप इसमें पानी ड बन कर रेडी हो जाएगी तो देखिए दोस्तो डालते ही ये थोड़ी सी फूल गई है बहुत ही बड़िया रेसिपी बनी है बिलकुल नरम नरम कॉपते इस तरीके से दोस्तो आपने पापड से ये रेसिपी बना लेनी है खाने में जबरदस देखने में सुन्दर तो इस ही एक और रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में तब तक धन्यवाद